हम 19 October 2020 के current affairs डिस्कस करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, press the bell icon. PDF आप टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के बुलढाणा जल संरक्षण के पैटर्न को राष्ट्रीय पहचान मिली है? ठीक है, और इसका सही आंसर है ऑप्शन डी महाराष्ट्र। महाराष्ट्र स्टेट के बुलढाणा पैटर्न को वाटर कंजर्वेशन के लिए नेशनल रिकॉग्निशन मिला है। यूनियन मिनिस्टर नितिन गडकरी जो उन्होंने बोला है कि महाराष्ट्र का जो बुलढाणा पैटर्न जो है वाटर कंजर्वेशन का, इसे नेशनल रिकॉग्निशन प्राप्त किया हुआ है। ठीक है, और नीति आयोग ने बोला है कि हम नेशनल पॉलिसी बनाएंगे वाटर कंजर्वेशन पर, जो कि महाराष्ट्र के जो बुलढाणा पैटर्न है उसके बेसिस पर होगी। जानते हैं बुलढाणा पैटर्न क्या है। <coughs> सॉरी, ठीक है, बुलढाणा पैटर्न में इन्होंने क्या किया है, जितनी भी वाटर बॉडीज़ हैं जैसे नाला, रिवर्स, वहाँ से इन्होंने सॉइल्स को इकट्ठा किया है। ठीक है, और उन सॉइल का यूज़ किया है इन्होंने हाईवे के कंस्ट्रक्शन में, नेशनल हाईवे कंस्ट्रक्शन में। और जिससे क्या हुआ है, जो सॉइल्स निकाली गई हैं तो वाटर भी अच्छे से ज़्यादा स्टोर हो पाया है, कंजर्वेशन ज़्यादा अच्छे से हो पाई है, वाटर का स्टोरेज बढ़ गया है। और जो सॉइल वहाँ से निकाली गई थी उसको वाटर वो उसको हाईवे के कंस्ट्रक्शन में यूज़ किया गया है। यही है बुलढाणा का पैटर्न कि सॉइल का यूज़ करना ताकि वो सॉइल बेकार ना रहे, उससे हाईवे कंस्ट्रक्शन में मदद मिलेगी। और जब वहाँ से मिट्टी वगैरह निकल जाएगी, ठीक है, नाला या फिर रिवर्स वगैरह से, तो वहाँ पे वाटर का जो स्टोरेज है वो ज़्यादा हो जाएगा। कुछ रिवीजन भी कर लेते हैं महाराष्ट्र के बारे में। रोपैक्स सर्विस जो कि बहुचा ढाका से लेकर मांडवा तक चलाई गई है, ठीक है, जो कि एक वाटर ट्रांसपोर्ट सर्विस है और यह ईस्टर्न वाटर फ्रंट डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट के तहत किया गया है। वर्ल्ड का लार्जेस्ट कौन वाला science plasma therapy trial project जो है वह महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा ही लॉन्च किया गया है और इसका नाम है प्लेटिना। नेक्स्ट पॉइंट है, महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने औरंगाबाद एयरपोर्ट का नाम बदलकर अब छत्रपति संभाजी महाराज रख दिया है। नेक्स्ट है माथेरान, यह एक हिल स्टेशन है जो महाराष्ट्र में स्थित है। यहीं पर एक एग्रो टूरिज्म पॉलिसी भी इंट्रोड्यूस की गई है। और महाराष्ट्र जो है वह फर्स्ट स्टेट है जिसने अनपैक्ड, जिसे हम बोलते हैं लूज सिगरेट और बीड़ी, जो खुले में जो पैकेट्स मैनी होती हैं, ठीक है, हम रैंडमली जो खरीदते हैं पर्सन, ठीक है, उनको बैन कर दिया है। बोला है कि अगर आपको सिगरेट खरीदनी है तो आप पूरा पैकेट लीजिए, क्योंकि उस पर वार्निंग मेंशन होती है, तो फिर इससे पर्सन थोड़ा सा इंस्पायर होता है कि वह इसको गिव अप करने के लिए भी थिंक करता है। लोनार लेक महाराष्ट्र में ही स्थित है। असाड़ी sorry Ashadhi Ekadashi festival celebrate किया जाता है महाराष्ट्र में ही। Yotta N M one data centre, ठीक है, यह मुंबई में है, लोकेटेड है और यह पनवेल में, मुंबई के पास पनवेल में इसे लोकेटेड किया गया है। यह एक नया डेटा सेंटर है। नेक्स्ट पॉइंट है union minister state for communication, जिन्होंने भारत एयर फाइबर सर्विस, ठीक है, जो भारत एयर फाइबर सर्विस है वह अकोला महाराष्ट्र में इनॉग्रेट की गई है। महाराष्ट्र ने ही अभी लॉन्च किया my family my responsibility programme, ताकि कोविड नाइन्टीन के स्प्रेड को रोकने के लिए यह प्रोग्राम चलाया गया है। सावंतवाड़ी जो टॉयस है वह महाराष्ट्र से ही रिलेटेड है। ये तो हो गई जो भी अभी करंट की न्यूज़ थी। अब हम बात करेंगे स्टैटिक इन्फॉर्मेशन की, क्योंकि जो एग्ज़ाम होते हैं उनमें स्टैटिक इन्फॉर्मेशन भी पूछी जाती है स्टेट के बारे में। तो यहाँ के जो गवर्नर हैं वह है भगत सिंह कोश्यारी। यहाँ पर एक रामसार साइट भी है। रामसार साइट का मतलब वेटलैंड, जो कि है नांदुर मध्यमेश्वर वेटलैंड। यहाँ पे जो नेशनल पार्क है वह गुगामल नेशनल पार्क है, नवेगांव नेशनल पार्क है, पेंच नेशनल पार्क है, संजय गांधी नेशनल पार्क है, चंदोली नेशनल पार्क है और तडोबा नेशनल पार्क है। कई बार एग्जाम में ये भी पूछ लेते हैं कि महाराष्ट्र किन स्टेट के साथ अपनी बाउंड्री टच करता है, तो आप खुद देखिए एक बार, ठीक है, गुजरात के साथ, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, गोवा, कर्नाटका। और स्टैटिक इन्फॉर्मेशन में अब हम देखेंगे मैग्नीज का प्रोडक्शन कहाँ पर होता है और बॉक्साइट का प्रोडक्शन महाराष्ट्र के कौन-कौन सी जगह पर, प्लेसेस पर होता है। अगर हम बॉक्साइट के प्रोडक्शन की बात करेंगे पहले, ठीक है, तो आप लोकेशन जानते हैं, महाराष्ट्र की लोकेशन ये वाली, ठीक है, यहाँ पे भी आप एक बार चेक कर लीजिए। देखो ये गुजरात है, गुजरात के नीचे ये साउथ में महाराष्ट्र, तो ये महाराष्ट्र है। महाराष्ट्र में जो बॉक्साइट प्रोडक्शन के जो प्लेसेस है वह है थाने, पुणे, सतारा, रत्नागिरी और कोल्हापुर। ये पांच जगह हैं। थाने एक बार दोबारा बोल देती हूँ, याद रखिएगा, ऐसे पूछ लिया जाता है एग्जाम में। सतारा इज़ फेमस फॉर तो bauxite production, Kolhapur is famous for Ratnagiri, Pune, Thane. और अगर हम मैग्नीज के प्रोडक्शन की बात करें तो यहाँ पर ये दो प्लेसेस हैं, रत्नागिरी और सिंधुदुर्ग। और याद रखना ये दोनों ही देखो आप देख सकते हैं ये बॉर्डर पर है, जो महाराष्ट्र का बॉर्डर है जो अरब सागर के साथ टच होता है वहीं पर है ये रत्नागिरी और सिंधुदुर्ग। और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं रत्नागिरी और थाने, ठीक है, बॉक्साइट के लिए रत्नागिरी दोनों में ही है। रत्नागिरी में बॉक्साइट प्रोडक्शन भी होता है और मैग्नीज प्रोडक्शन भी होता है। ये स्टैटिक इन्फॉर्मेशन हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जीरो राजधानी ट्रेन खबरों में है, यह निम्नलिखित में से किसके बीच चल रही है? तो जो जीरो राजधानी ट्रेन जो है वह न्यू दिल्ली से लेकर डिब्रूगढ़ जो असम में है, ठीक है, वहाँ तक यह ट्रेन चलेगी जिसका नाम है जीरो राजधानी।
बोगीबील, ठीक है, इंडिया का यह एक longest rail and road bridge है, ठीक है, जो कि पूरी ब्रह्मपुत्र रिवर पर बना हुआ है और यह दिसंबर 2018 में इंट्रोड्यूस्ड हुआ था। और जीरो राजधानी ट्रेन जो है वह इसी ब्रिज पर भी चलेगी, इस ब्रिज से होते हुए न्यू दिल्ली तक ये ट्रेन चलेगी, ठीक है। जीरो मेक, जीरो का मतलब जैसे इसके नाम के आगे लगाए ना जीरो राजधानी, तो जीरो का मतलब है कि ये एक स्पेशल ट्रेन है, ठीक है, जो कि ऑपरेट की जाएगी टेम्परली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने 2020 का central bank of the year award जीता है? और इसका सही आंसर है bank of Ghana. Bank of Ghana जिसने central bank of the year award 2020 का जीता है। और इसके अलावा अगर हम गवर्नर ऑफ द ईयर का भी मतलब देखें कि किसको मिला है, एक बार ना गवर्नर का ऑफ द ईयर का अवार्ड जो है वो रघुराम राजन को मिला था। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि किस साल रघुराम राजन को गवर्नर ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला था, ठीक है। और गवर्नर ऑफ द ईयर का इस बार जो अवार्ड मिला है वह बैंक ऑफ इंग्लैंड के जो गवर्नर हैं मार्क कार्नी, इनको मिला है, ठीक है। जो सेंट्रल Banking अवार्ड जो है वो हर साल दिए जाते हैं, जो सेंट्रल Banking कम्युनिटी में काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हैं उनको यह अवार्ड दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री कौन बने हैं? और इसका सही आंसर है ऑप्शन ए जैसिंटा आर्डे। पहले हम मैप देख लेते हैं फिर जानते हैं इनकी इन्फॉर्मेशन, ठीक है। अगर हम न्यूजीलैंड की बात करें तो आप मैप में देख सकते हैं जो पॉलिनेशिया है वहाँ पर आता है न्यूजीलैंड। अब हम बात करते हैं न्यूजीलैंड के बारे में। न्यूजीलैंड जो है वह मेनली जो है वह तीन आइलैंड्स में डिवाइडेड है, ठीक है। नॉर्थ आइलैंड, ठीक है, साउथ आइलैंड और जो थर्ड वन है वह है स्टीवर्ट आइलैंड। अगर अब हम नॉर्थ आइलैंड की बात करते हैं, नॉर्थ आइलैंड में एक माउंट एगमोंट है, ठीक है। माउंट एगमोंट जो है वह एक वॉल्केनिक माउंट है, ठीक है। ये नॉर्थ आइलैंड की बात कर रहे हैं, हम तीनों आइलैंड को डिस्क्राइब करेंगे। सबसे पहले नॉर्थ आइलैंड, नॉर्थ आइलैंड में यहाँ पर इस लोकेशन पर एक माउंट एगमोंट है जो कि एक वॉल्केनिक आइलैंड है, आइलैंड है, ठीक है, वॉल्केनिक पर्वत है, ठीक है, माउंटेन है। और यहाँ पर जो सबसे ऊंची चोटी जो है उसका नाम है माउंट रुआपेहू। और ये जो, जो पूरा जो पर्वतीय क्षेत्र जो होगा, पूरा जो माउंटेन रेंज जो है, वहाँ पर न्यूजीलैंड की सबसे बड़ी लेक है। और आप मैप में देख सकते हैं उस लेक को, जो लेक है वह है लेक टॉपू, यहाँ पर आइए, ठीक है। जो माउंट एगमोंट की जो पूरी माउंटेन की जो रेंज है वहाँ पर एक लेक है जो न्यूजीलैंड की सबसे बड़ी लेक है और इसका नाम है ताउपो लेक।
ठीक है, नेक्स्ट हम बात करें तो यहाँ पर ना एक्चुअली वेलिंगटन, जो आप देख सकते हैं वेलिंगटन नॉर्दर्न आइलैंड में ही है, और जो वेलिंगटन है वह न्यूजीलैंड की राजधानी होने के साथ यह वर्ल्ड की सबसे साउथ कैपिटल है। ठीक है, जितनी भी वर्ल्ड की कैपिटल्स हैं उसमें सबसे ज़्यादा जो साउथ में जो कैपिटल है किसी भी कंट्री की वो वेलिंगटन है। और आप एक चीज़ और देख सकते हैं यहाँ पे कुक स्ट्रेट है, ये आप देख सकते हैं ये, ठीक है। कुक स्ट्रेट क्या करता है, नॉर्थ आइलैंड को साउथ आइलैंड से मतलब अलग करता है। अब हम बात करते हैं साउथ आइलैंड की, ठीक है। साउथ आइलैंड में यहाँ पर एक सदर्न एल्प्स है, जो कि आप मैप में भी देख सकते हैं, ये पूरा सदर्न एल्प्स है, ठीक है। और ये, ये ना पूरा जो सदर्न एल्प्स है ये ना वलित पर्वतीय है, ठीक है। ये पूरा जो एरिया है वह एक वलित पर्वतीय क्षेत्र है। इसकी जो सबसे ऊंची चोटी है वह माउंट कुक है, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये इसकी लोकेशन है, ये माउंट कुक है, ठीक है। सदर्न जो एल्प्स है उसकी सबसे ऊंची चोटी जो है वह माउंट कुक है। और ये जो एरिया है पूरा सदर्न एल्प्स वाला, यह जो भेड़ पालन होते हैं और जो मिक्सचर एग्रीकल्चर होते हैं उसके लिए ये बहुत ज़्यादा फेमस है एक्चुअली, ठीक है। और अगर हम ये आप देख सकते हैं यहाँ पे फॉवेक्स स्ट्रेट की बात करें तो यह स्टीवर्ट आइलैंड और जो सदर्न एल्प्स है, सदर्न एल्प्स नहीं सॉरी, जो साउथ आइलैंड है न्यूजीलैंड का, उसको सेपरेट करता है फॉबियक्स स्ट्रेट। आप याद रखना यहाँ पे मेनली दो स्ट्रेट है, फॉबियक्स स्ट्रेट जो कि स्टीवर्ट और सदर्न आइलैंड को सेपरेट करता है, जबकि कुक स्ट्रेट जो है वो नॉर्थ आइलैंड को और साउथ आइलैंड को सेपरेट करता है। कैपिटल जो है वो मैंने आपको बताई थी वेलिंगटन है। यहाँ की करेंसी जो है वह न्यूजीलैंड डॉलर है। प्राइम मिनिस्टर यहाँ के अब जैसिंडा आर्डन है और ये जो कॉन्टिनेंट है इसे ओशियाना और पॉलिनेशिया बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बैंक ने हेल्थ लाइफ प्रोग्राम शुरू किया है? तो जो हेल्थ लाइफ प्रोग्राम है वह HDFC bank के द्वारा लॉन्च किया गया है। इंडिया ने, इंडिया की जो प्राइवेट सेक्टर बैंक है HDFC bank और अपोलो हॉस्पिटल दोनों ने मिलकर लॉन्च किया है हेल्थी लाइफ प्रोग्राम, ठीक है। जो HDFC bank के जो भी कस्टमर्स हैं उनके लिए यह प्रोग्राम लॉन्च किया गया है ताकि जो हेल्दी लिविंग्स एक्सेसिबल और अफोर्डेबल किया जा सके कस्टमर को, और जो प्रोसेस होगी उसको कस्टमर के लिए इजी और कन्वीनियंट बनाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में यूनेस्को में भारत के अगले स्थायी प्रतिनिधि, ठीक है, नेक्स्ट परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये बात कर रहा है कि यूनेस्को में जो नेक्स्ट परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव है वह कौन बने हैं, और इसका सही आंसर है विशाल वी शर्मा। विशाल वी शर्मा जो है वो यूनेस्को में नेक्स्ट परमानेंट जो है रिप्रेजेंटेटिव बने हैं। यूनेस्को की फुल फॉर्म जानते हैं, United Nation Education Scientific and Culture Organization.
ठीक है, और यूनेस्को का हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में है। यूनेस्को के जो हेड हैं वह ऑड्रे ऑजलो है। यूनेस्को फाउंड हुआ था 1945 में। याद रखना इसका जो हेडक्वार्टर है वह पेरिस फ्रांस में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2020 और 21 के लिए भारतीय बैंक एसोसिएशन के चेयरमैन के रूप में किसे चुना गया है? और इसका सही आंसर है राज किरण रॉय जी। इनको कौन चुना गया? यह इंडियन बैंक एसोसिएशन के चेयरमैन के रूप में नियुक्त हुए हैं। ठीक है, अभी इंडियन बैंक ऑफ एसोसिएशन के एमडी और सीईओ कौन चुने गए ये मैंने आपको बताया, राजकिरण राय जी। अब हम जानते हैं इंडियन बैंक ऑफ एसोसिएशन के बारे में कुछ स्टैटिक इन्फॉर्मेशन। ये जो बैंक थी इंडियन बैंक एसोसिएशन, जो पूरी ऑर्गेनाइजेशन है, ये 1946 में बनाई गई थी, मतलब फॉर्म्ड हुई थी। ठीक है, ये एक रिप्रेजेंटेटिव बॉडी है। ये क्या करती है, जो हमारी बैंक्स होती हैं, ठीक है, उनको मदद करती है उनके बैंक मैनेजमेंट और ऑपरेशन के लिए। जो बैंक्स होती हैं वो अपनी ऑपरेटिंग अच्छे से करें, अपना मैनेजमेंट अच्छे से करें, इसलिए इस ऑर्गेनाइजेशन को बनाया गया था। ठीक है, यह इंडियन बैंक्स और जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं उनको मदद करती है। ठीक है, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और ये क्या करती है, जितनी भी इंडियन बैंक्स हैं, ठीक है, उनको उनके डेवलपमेंट, उनके कोऑर्डिनेशन, उनको स्ट्रेंथन कैसे करना है, इसके बारे में जो है वह बैंक्स को मदद करती है, मतलब असिस्ट करती है और बैंक को मदद करती है। अगर बैंक कोई भी नया सिस्टम इम्प्लीमेंट कर रही है तो उनको हेल्प करेगी कि कैसे आपको इम्प्लीमेंट करना है, ठीक है, क्या क्या चीज़ें अपनानी है, क्या नहीं अपनानी है, कैसे Banking अच्छे से परफॉर्म करे एक देश में। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन जो है या फिर जो नॉलेज होगी या फिर जो बैंक को मदद करवाई जाएगी वो इंडियन बैंक एसोसिएशन के द्वारा कराई जाती है। ठीक है, जब ये स्टार्टिंग में इसके जो 22 बैंक ही इसकी मेंबर्स थी, ठीक है, लेकिन आज इसमें 237 Banking कंपनीज जो हैं वह इसके अंतर्गत ऑपरेट हो रही हैं, मतलब ये उनका मैनेजमेंट और ऑपरेटिंग करती है बैंक्स का, इंडियन बैंक्स का और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में न्यू स्टार्ट संधि खबरों में है, यह किन देशों के बीच में हुई है? ये जो न्यू स्टार्ट ट्रीटी है वह यूएसए और रशिया के बीच में हुई थी और अभी यह न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि इस ट्रीटी को एक्सटेंड कर दिया गया है। ठीक है, और मेनली ये जो न्यू स्टार्ट ट्रीटी जो थी वह 2010 में साइन की गई थी। यूएस प्रेसिडेंट उस टाइम पर बराक ओबामा थे और रशिया के जो प्रेसिडेंट थे वह मिट्री माडेवडेव थे। ठीक है, इन दोनों के बीच में जो है वह न्यू स्टार्ट ट्रीटी जो है वह साइन की गई थी। आइए न्यू स्टार्ट ट्रीटी जानते हैं क्या है, मतलब क्यों ये की गई थी। ठीक है, तो ये जो न्यू स्टार्ट ट्रीटी थी वह एक स्ट्रॉन्ग कॉल थी ताकि जितने भी हमारे जितने भी एक्चुअली पूरे वर्ल्ड के जो लास्ट एग्जिस्टिंग जो न्यूक्लियर आर्म्स थे, ठीक है, उनको कंट्रोल करने के लिए, पीस को बनाए रखने के लिए और न्यूक्लियर आर्म कंट्रोल पैक्ट को सेव करने के लिए यह संधि की गई थी ताकि फ्यूचर में जो है वह पीस बनाई जा सके।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने दुनिया की सबसे बड़ी जस्ता गलाने वाली, जिसे बोलते हैं जिंक स्मेल्टर प्रोजेक्ट वाली परियोजना स्थापित करने की घोषणा की है? और इसका सही आंसर है option D Gujarat. Gujarat state government ने अनाउंस किया है कि वह सेटअप करेगी वर्ल्ड का बिगेस्ट, सबसे बड़ा जस्ता, जिसे बोलते हैं जिंक गलाने वाली एक परियोजना, एक प्रोजेक्ट। गुजरात गवर्नमेंट ने एक पैक्ट एक पैक्ट साइन किया है वेदांता ग्रुप की जो फर्म है हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड के साथ मिलकर। ये दोनों मिलकर क्या करेंगी, जिंक को गलाने वाली एक परियोजना इस्टेब्लिश करेंगी, ठीक है। और ये जो जो प्रोजेक्ट है वह 300 किलो टन्स, मतलब एक साल के अंदर 300 किलो टन का प्रोडक्शन की कैपेसिटी है इस प्रोजेक्ट की, कि ये इतना जिंक जो है वह प्रोड्यूस करेंगे। और इससे क्या होगा, वहाँ के आसपास के जो ट्राइबल एरियाज हैं, जो लोकल पीपल्स हैं, उनको काफ़ी ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट मिलेगा। तो ये फ़ायदा करेगी एम्प्लॉयमेंट के अगर हम पर्सपेक्टिव से देखें। और 300 किलो टन जो है वह यह जिंक भी प्रोडक्शन की कैपेसिटी रखता है यह प्रोजेक्ट। रिवीजन कर लेते हैं गुजरात के बारे में। मुंद्रा पोर्ट, यह एक लार्जेस्ट प्राइवेट पोर्ट है, याद रखना ये इंडिया का प्राइवेट पोर्ट है मुंद्रा पोर्ट। ये गल्फ ऑफ कच्छ के नॉर्थ शोर पर लोकेटेड है। नेक्स्ट पॉइंट है, गुजरात जो है उसने बेस्ट परफॉर्मर रैंकिंग प्राप्त करी है स्टार्टअप इकोसिस्टम के सपोर्ट में। नेक्स्ट है quality control lab for sea export food, वह गुजरात में इस्टेब्लिश की गई है। नीति आयोग के द्वारा प्रिपेयर की गई थी एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स, कि एक्सपोर्ट करने के लिए कौन सा स्टेट जो है वह कितना ज़्यादा तैयार है, उसमें गुजरात ने टॉप किया है। नेक्स्ट है, गुजरात ने अनाउंस किया है कि वह first sea plane services provide करेगा, ठीक है। मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष योजना गुजरात में ही लॉन्च की गई है। नेक्स्ट पॉइंट है ये वाला, ठीक है। गुजरात गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है डिजिटल सेवा सेतु प्रोग्राम। ये जो डिजिटल सेवा सेतु प्रोग्राम है वह रूरल एरियाज के लिए यह प्रोग्राम है, डिजिटल सेवा सेतु प्रोग्राम, ताकि जो डिजिटली पंचायत लेवल पर जो इन्फॉर्मेशन हैं वो प्रोवाइड की जाए, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है कैल्शियम नाइट्रेट और बोरोनेटेड कैल्शियम नाइट्रेट, इसकी इंडिजिनस वैरायटी जो है वह गुजरात में ही लॉन्च की गई है। नेक्स्ट है गरबा डांस जो है वह गुजरात में परफॉर्म किया जाता है। अब हम बात करते हैं गुजरात की स्टैटिक इन्फॉर्मेशन, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, आप इसको ना मतलब इग्नोर नहीं करें, ठीक है, स्टैटिक इन्फॉर्मेशन को। और यहाँ के जो सीएम है वह विजय राम निकलाल रूपानी है, गवर्नर यहाँ के आचार्य देवव्रत है। यहाँ का जो नेशनल पार्क है वह Vansda national park, black buck national park, Gir national park और marine gulf of Kutch national park है। लोकेशन भी देख लेते हैं एक बार गुजरात की, आप मैप में देख सकते हैं ये ग्रीन वाला, ठीक है। गुजरात जिसकी कैपिटल गांधीनगर है, राजस्थान इसके नॉर्थ में आता है, ठीक है, इसके वेस्ट में, सॉरी ईस्ट में इसके मध्य प्रदेश है, वेस्ट में तो एक्चुअली सी है पूरा अरेबियन सी वाली, ठीक है। और साउथ में अगर हम बात करें तो महाराष्ट्र, और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये दमन एंड दीव, दादर एंड नागर हवेली।
अब हम बात करते हैं मैग्नीज प्रोडक्शन गुजरात में कौन कौन सी जगह पे होता है। तो मैग्नीज प्रोडक्शन जो है वो गुजरात में बनासकांठा में होता है, पंचमहल में होता है, ठीक है, और बड़ोदरा में होता है। और अगर हम बॉक्साइट प्रोडक्शन की बात करें गुजरात में, तो बॉक्साइट एक्चुअली यहाँ पे काफ़ी जगह पे बॉक्साइट होता है, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा फेमस है यहाँ का बॉक्साइट, जैसे कि आप देख सकते हैं कच्छ, जामनगर, अमरेली, जूनागढ़, साबरकांठा, खेड़ा, इन जगह पे बॉक्साइट का प्रोडक्शन होता है गुजरात में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुजरात के कोकिला के रूप में किस किसे जाना जाता है? ठीक है, गुजरात की कोकिला के रूप में किसे जाना जाता है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, जो सॉरी जो कौमुदी मुंशी, ठीक है, इन्हें गुजरात के कोकिला के रूप में जाना जाता है। ये है नाइटिंगेल ऑफ गुजरात कौमुदी मुंशी, जिनका भी हाल ही में निधन हो गया है कोविड नाइन्टीन की वजह से, ठीक है। एक्चुअली यह बॉर्न तो बनारस में हुई थी, लेकिन आ, इन्होंने जो स्टार्टिंग की थी अपने कैरियर की वह गुजराती सॉन्ग से की थी। ये मतलब गुजराती सॉन्ग्स के लिए बहुत ज़्यादा फेमस थी, तो इन्हें इसलिए गुजरात की कोयल के नाम से जानते हैं, ठीक है, नाइट एंगल ऑफ गुजरात, क्योंकि अर्ली स्टेज जो अपनी कैरियर कैरियर की इन्होंने गुजराती सॉन्ग्स ही ज़्यादा गाए थे। इनका जो फेमस सॉन्ग था गुजराती में, जिससे इन्हें बहुत ज़्यादा मतलब प्रतिष्ठा मिली, मतलब मतलब बहुत ज़्यादा फेमस हो गई थी, वो था साची रे मारी सती भाव भवानी माँ, ठीक है, ये इनका फेमस सॉन्ग था। इसी सॉन्ग से ये काफ़ी ज़्यादा फेमस हो गई थी। इन्होंने वैसे भोजपुरी सॉन्ग्स भी किए हैं। और कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में सीलम एंड एनफ्यूज़र मॉडल समाचारों में है, यह निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो जो सीलम और एनफ्यूज़र मॉडल जो है वह improve air quality forecasting model है। और सत्रह अक्टूबर के रिविजन्स के आंसर, ठीक है, पहला क्वेश्चन गलत है क्योंकि यूपी स्टेट के द्वारा जो है वह लॉन्च किया गया है, ये जो इनिशिएटिव है हाथ धोने रोकें कोरोना। नेक्स्ट जो है ये भी गलत है क्योंकि जो थीम है वह है grow nourish sustain together world food day, जिसे सोलह अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट बिल्कुल ठीक है कि इंडिया जो है अपनी जो kilo class submarine I N S Sindhu Veer है वह म्यांमार को दे रहा है, ठीक है, और ये सिंधु कोश जो दस किलो क्लास की जो सबमराइंस हैं उस पूरी इंडिया को जो है वह दस मिली थी, ठीक है, सोवियत संघ से, ठीक है, तो दस का जो पूरा कलेक्शन है उसे बोला जाता है I N S Sindhu कोश, जिसमें से I N S Sindhu Veer जो है वह म्यांमार को दी जा रही है। नेक्स्ट जो है वो गलत है क्योंकि जो कपिला कैंपेन है, ठीक है, यह मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा जो है लॉन्च किया गया है और जो कपिला कैंपेन है वह जो पेटेंट करवाया जाता है, ठीक है, उससे रिलेटेड है।
आप सभी के लिए क्वेश्चन है, ग्लोबल हंगर इंडेक्स की रैंक में इंडिया की रैंक क्या है, ठीक है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए 18 October के रिवीजन क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन है, क्या पीके सिन्हा जो है वह अपॉइंट हुए हैं one man panel to prevent stubble burning. जो स्टबल बर्निंग होती है, जैसे कि आपने देखा होगा कि दिल्ली के अंदर जो है वो काफ़ी ज़्यादा फॉग हो जाता, फॉग नहीं बोलता एक्चुअली स्मॉग हो जाता है, ठीक है। एयर क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा डाउन हो जाती है उसकी, ठीक है। तो जो आसपास के जो स्टेट्स हैं जैसे हरियाणा, पंजाब, यूपी, यहाँ पे स्टबल बर्निंग काफ़ी ज़्यादा होती है, जिसके वजह से वहाँ पॉल्यूशन इतना ज़्यादा हो जाता है यूपी में, यूपी में नहीं सॉरी दिल्ली में, ठीक है। तो उसके लिए एक उनको रोकने के लिए, स्टबल बर्निंग को रोकने के लिए, प्रिवेंट करने के लिए एक वन मैन पैनल बनाया गया है, जिसके क्या हेड पीके सिन्हा है। आप इसका आंसर देंगे ट्रू और फॉल्स की फॉर्म में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया का जो एम है अचीव करना ट्रांस फैट फ्री स्टेटस, वह 2024 तक है। आप ये भी बताएंगे कि डब्ल्यू एच ओ का टारगेट क्या है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जम्मू एंड कश्मीर ने लॉन्च की, लॉन्च करेगी my town my pride programme. Next question है, क्या बिहार ने लॉन्च किया है मिशन शक्ति प्रोग्राम, ठीक है। आप इसके आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए। मेरे को पता है आज मैंने काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपसे पूछ लिए हैं, पर अगर आपने कंटिन्यू वीडियो देखी है तो आप बहुत ईजीली सबके आंसर्स कर सकते हैं। इसी के साथ आज का डिस्कशन यहीं समाप्त होता है। Thank you so much.